Hello everyone, welcome back to my channel. तो गाइज़, आज की वीडियो में मैं शेयर करूंगी इस कुर्ते की कटिंग और stitching का वीडियो। इस कुर्ते का मेजरमेंट सात से आठ साल के बॉय के लिए फिट रहेगा और ये कुर्ता मैंने लगभग एक मीटर फैब्रिक से बनाया है। हालांकि थोड़ा सा फैब्रिक हमें यहाँ पर कम पड़ा था क्योंकि मेरे पास सिर्फ इतना ही पीस था, तो मैंने ये कुर्ता बना लिया है। तो वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा दीजिए। तो देखिए, हमने फैब्रिक को ओपन इस तरह से कर लिया है। मेरे पास ये पूरा एक मीटर फैब्रिक भी नहीं है। सात से आठ साल के लड़के के कुर्ता कुर्ते के लिए जो हमें लगभग सवा मीटर फैब्रिक की ज़रूरत पड़ती है, बट यहाँ पर हमारा हो जाएगा क्योंकि मैंने यहाँ पर पॉकेट और कॉलर दूसरे फैब्रिक से बनाई है। तो हमें सबसे पहले फैब्रिक को इस तरह से फोल्ड कर लेना है। एक साइड से मैं फैब्रिक को निकाल दूंगी इस साइड से, और मुझे यहाँ पर इतना फोल्ड करना है। लगभग मैंने 18 इंच पर डबल फो, फोल्ड किया है और ये 9 इंच पर हमारा फोर फोल्ड हो चुका है। और आगे वाला फैब्रिक हमारे जो स्लीव में जॉइंट पड़ेगा उसमें काम आएगा। तो यहाँ पर देखिए 9 इंच पर मैंने इसको फोर फोल्ड कर लिया है। अब हम अपने कुर्ते की लेंथ ले लेंगे। तो यहाँ पर 32 इंच पर मैं इसकी लेंथ कट करूँगी। हालांकि मुझे ये कुर्ता जो रहे रेडी चाहिए वो 28 पर चाहिए। तो देखिए इतना पीस हमारा स्लीव में यूज़ होगा। जो आगे से फैब्रिक हमारा कम है वो हम ये वाला पीस जॉइंट कर देंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ से इसको कट कर लेते हैं और सामने का पर्दा और जो पीछे का पर्दा है उनको इस तरह से अलग-अलग फोल्ड करना है। अब हमने सामने वाले पर्दे को पीछे वाले पर्दे से डेढ़ इंच नीचे इस तरह से निकाल दिया है और इसको हम कट कर लेंगे। ये हमारा कुर्ती के प्लैकेट बनाने में यूज़ होगा ये वाला फैब्रिक। तो ऊपर से हमने डेढ़ इंच सामने वाला पर्दा छोटा रखा है और पीछे वाले पर्दे को हमने डेढ़ इंच ऊंचा करके रखा है। तो सबसे पहले हम अपने नेक की विड्थ ले लेंगे। तो मैं यहाँ पर नेक की विड्थ लूँगी ढाई इंच और ढाई इंच पर हम मार्क कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने सामने वाले पर्दे पे मार्किंग करनी है। अब नेक की लेंथ ले लेंगे तो ये भी मैं ढाई इंच लूँगी और यहाँ पर मैं ढाई बाय ढाई का एक बॉक्स बनाकर फ्रेंच कर्व से नेक की शेप दे दूँगी। आप यहाँ पर फ्री हैंड भी नेक की शेप दे सकते हैं। इसके बाद अपने शोल्डर का हाफ लेंगे तो मैं यहाँ पर लगभग पौने सात इंच लूँगी इस तरह से। अब आर्म होल की लेंथ में लगभग साढ़े छः इंच लूँगी।
अब देखिए चेस्ट का जो हमें मार्क करना है वो चेस्ट का फोर्थ पार्ट करेंगे और पौन इंच हम उसमें लूजिंग देंगे। तो मेरा लगभग यहाँ पर साढ़े आठ इंच आ रहा है और हाफ इंच मैं एक्स्ट्रा दे दूँगी सीमिंग अलाउंस के लिए। तो गाइस कुर्ते पजामे में ज़्यादा सीमिंग अलाउंस नहीं होता, हाफ से पौन इंच ही रहता है क्योंकि कुर्ते पजामे में काफ़ी लूजिंग रहती है। इसके बाद हम अपना बैक आर्म होल की शेप देंगे और हाफ से पौन इंच पर हम अपने फ्रंट आर्म होल की शेप दे देंगे इस तरह से। तो देखिए फ्रेंच कर्व की हेल्प से हमने आर्म होल की मार्किंग कर ली है। इसके बाद हम अपनी साइड की लेंथ लेंगे तो टोटल साइड की लेंथ होगी बारह इंच। तो यहाँ पर हमें बारह इंच पर हिप की मार्किंग करनी है और सिक्स इंच पर हमें कमर की मार्किंग करनी है। अभी यहाँ पर हमें फिर से कमर का फोर्थ पार्ट करना है और लगभग पौन इंच हमें लूजिंग देनी है। तो आगे से हमारा लगभग हाफ इंच सीमिंग अलाउंस रह जाएगा कमर से और हिप से, और हाफ इंच ही हमारा दामन के लिए एक्स्ट्रा मोड़ने के लिए रह जाएगा। अब इन सभी मार्किंग को हम एक दूसरे से मैच कर लेंगे। तो गाइज़ यहाँ पर हमने जो सीमिंग अलाउंस दिया है वो सिर्फ हाफ इंच दिया है, इससे ज़्यादा कुर्ती में सीमिंग अलाउंस नहीं होता। आप देखिए बैक नेक जो हमारा डीप रहेगा वो एक इंच रहेगा और इस तरह से हल्की सी गोलाई देते हुए हम यहाँ पर मार्किंग कर लेंगे और इसकी कटिंग करेंगे। इसके बाद हम अपना शोल्डर डाउन करेंगे तो यहाँ पर शोल्डर डाउन एक इंच पे करेंगे दोनों का, फ्रंट और बैक का, इस तरह से, और इस तरह से हम इसकी मार्किंग कर लेंगे। इसके बाद हम बैक की कंधे की कटिंग करेंगे। तो ये हमारी एक इंच ही कंधी डाउन है बैक वाली। अब हमने फ्रंट नेक की कटिंग करनी है और फ्रंट कंधे की कटिंग करनी है। इसके बाद हम आर्म होल की कटिंग करेंगे जो हमारा बैक वाला आर्म होल है। और यहाँ पर हमने हाफ इंच की जो मार्जिन है वो लेकर इसकी कटिंग कर ली है। इसके बाद हम अपने फ्रंट के आर्म होल की कटिंग भी कर लेंगे। अब देखिए कुर्ती के फ्रंट में जो हमारा पैनल आएगा वो सात इंच लंबा आएगा, तो हमने इसको इस तरह से कट कर लेना है और यहाँ पर एक छोटा सा हमें नॉच लगाना है तिरछा करके। तो ये मैं आपको ओपन करके दिखा देती हूँ। मैंने वन फुट का जितना मार्जिन होता है उसके हिसाब से एक छोटा सा वी शेप में कट लगाया है तिरछा करके। इसके बाद हमने सिंपली इसकी स्लीव कट कर ली है। इसकी लेंथ साढ़े उन्नीस इंच है और आर्म होल की विड्थ लगभग साढ़े आठ इंच है और स्लीव ओपनिंग यहाँ पर साढ़े पाँच इंच है। और यहाँ पर देखिए हमारे दो जॉइंट आए हैं जो बैक साइड में रहेंगे।
इसके बाद देखिए ये हमारा फ्रंट वाला पर्दा है कुर्ते का। तो इसकी लेंथ में से जो हमारी डेढ़ इंच की पट्टी कट हुई थी तो वो ये है। इसमें से हमने अपनी प्लेकेट बनानी है। ये डेढ़ इंच चौड़ी है क्योंकि हमने डेढ़ इंच डाउन किया था। अब इसके हिसाब से हमने इसको इस तरह से कट कर लेना है। तो एक पट्टी को हमने छोटा रखना है और एक पट्टी को उससे एक या डेढ़ इंच हमने बड़ा रखना है। इस तरह से हमने दो पीस कर लेने हैं इसमें से। अब एक हमारा काज बटन बनेगा और एक हमारा button tek बनेगा इस तरह से। तो छोटी वाली पट्टी हमारी बटन वाली साइड की है और बड़ी वाली पट्टी हमारी काज वाली साइड की है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये कुछ इस तरह से लगेगी। तो इसको हमने छोटी वाली पट्टी को राइट साइड में लगाना है, ऊपर से राइट साइड में रखकर। और यहाँ पर हमने जो कट लगाया है इसको हमने यहीं तक लाकर सिलना है। तो मैं यहाँ पर इस तरह से मार्किंग करके दिखा देती हूँ। बस हमने जो कट लगाया है वहीं पर तक लाकर सिलना है और उसके बाद इसको लॉक कर देना है। इसके बाद इस पट्टी को हम रॉन्ग साइड में टर्न करेंगे क्योंकि ये पट्टी हमने अपने कुर्ते की राइट साइड में रखी थी और ये पट्टी हमारी छोटी वाली है जिस पर हमारे बटन लगेंगे। अब इसको अंदर की तरफ हमने इतना फोल्ड कर देना है और लगभग पौन इंच की चौड़ी पट्टी इस तरह से बनाकर यहाँ पर हमने किनारे पर एक स्टिच देना है और जहाँ तक इस पट्टी को हमने जॉइंट किया था वहीं तक सिलकर इसको यहाँ से निकाल लेना है। तो देखिए ये पट्टी हमारी लग चुकी है बटन वाली जो हमारी राइट हैंड पर आएगी। इसके बाद हम अपनी लेफ़्ट हैंड वाली पट्टी लगाएंगे जिसमें काज बनाने हैं। तो इस पट्टी को हमने रॉन्ग साइड में रखना है कुर्ती के इस तरह से और ऊपर की तरफ थोड़ा सा निकालते हुए वन फुट के मार्जिन से सिलना है और इस पट्टी को भी हमें वहीं तक सिलना है जहाँ तक हमने कट लगाया था। तो ये हमारा कट है यहाँ तक। अब इसको हम यहाँ तक सिलकर अच्छे से लॉक करेंगे और इसको निकाल लेंगे। अब ये पट्टी हमने रॉन्ग साइड में लगाई है तो ये बाहर की तरफ टर्न होकर राइट साइड में इस तरह से आ जाएगी। तो इसको अच्छे से नाखून से प्रेस कर लेंगे और हल्का सा दबाव देते हुए इस पट्टी को बाहर की तरफ लाते हुए किनारे पर स्टिच करेंगे इस तरह से। अब जहां हमारा कट है वहां पर आकर हमें रोक देना है और निडल को ऊपर की तरफ निकाल लेना है। अब देखिए नेक की साइड से हमने दोनों पट्टियों को मिलाकर रखना है यहाँ से और इस तरह से हमने पिन लगा देनी है ताकि ये एक दूसरे से अच्छे से सेट हो जाए। अब हमने प्लैकेट बनाना है तो प्लैकेट हमने इस तरह से बनाना है। देखिए ये हमारी कट वाली साइड है तो यहीं से हमने अपनी सिलाई को आगे की तरफ लाना है तो ये यहाँ पर लॉक हो जाएगा।
इसके बाद हम इसको नीचे की तरफ सीधा सिलेंगे। तो अच्छे से सेट करके हम इस प्लेकेट को इस तरह से रखेंगे और इसमें से लगभग हम एक इंच पट्टी कट कर देंगे। अब यहाँ से थोड़ा फोल्ड करते हुए इसको एक स्क्वायर शेप देंगे। आप चाहे तो इसे तिकोना शेप भी दे सकते हैं, बट मैं यहाँ पर इसको सीधा रखूँगी इस तरह से। और जहाँ तक हमारा कट था पट्टी में वहाँ तक फिर से लाना है और इसको नीचे से वन फुट की दूरी पर एक और स्टिच कर देनी है। तो ये प्लेकेट हमारा तैयार हो चुका है। इसके बाद हम अपनी कंधी जॉइन करेंगे। तो ये देखिए, अब पिन को निकाल देंगे और एक्स्ट्रा पट्टी कट कर देंगे इस तरह से। अब हमें अपना बैक वाला पर्दा लेना है और उसको राइट साइड ऊपर रखना है और उसके ऊपर हमने ये प्लेकेट वाला पर्दा लेना है और इसकी रॉन्ग साइड ऊपर रखनी है और यहाँ से हमने कंधी को जॉइन कर देना है इस तरह से। अभी जो हमारा नेक की साइड से थोड़ा सा बैक वाला पर्दा आगे की कंधी निकल रही है उसको हम बाद में ट्रिम कर देंगे। तो यहाँ पर इसको हम अच्छे से लॉक कर देंगे। तो देखिए इस तरह से हमने इसको डबल फोल्ड करना है और जो कंधी की तरफ से थोड़ा सा नेक एरिया हमारा बढ़ रहा है उसको हम इक्वल कर देंगे। तो ये अक्सर बढ़ जाता है क्योंकि हमारी एक इंच तिरछी कंधी डाउन होती है तो ऐसा हो जाता है। तो हम इसको बाद में सेट कर लेते हैं। तो ये हमारा बराबर हो गया है। अब इसको हमने डबल फोल्ड करके रखना है इस तरह से और इसकी कॉलर का मेजरमेंट लेना है। तो यहाँ पर हमने इसको खींचना नहीं है, बिल्कुल हल्के हाथों से। देखिए ये सेवन इंच पर हमारी कॉलर कटेगी। तो यहाँ पर मैंने फ्यूज़ पेपर लिया है, इसको डबल फोल्ड रखा है और सबसे पहले बंद साइड से हम यहाँ पर ढाई इंच पर मार्क करेंगे क्योंकि हमने नेक की विड्थ ढाई इंच ली थी। अब हमने कॉलर की लेंथ लेनी है सेवन इंच और यहाँ से एक इंच पर मार्क कर देना है और इस तरह से गोलाई दे देनी है। इसके बाद कॉलर की ऊंचाई एक इंच लेंगे। आप चाहे तो यहाँ पर कॉलर की ऊंचाई पौन इंच भी ले सकते हैं, बट मैं यहाँ पर एक इंच लूँगी और इस तरह से इनको सबको मिलाते हुए और इस साइड से हम अपनी कॉलर की शेप दे देंगे। अब एक बार फिर चेक कर लेंगे तो ये हमारा प्रॉपर सेवन इंच है यहाँ तक। अब इसकी हम इस सिंपली कटिंग कर लेंगे। इसको कट करने के बाद हम वाइट फैब्रिक पर कॉलर को पेस्ट करेंगे। तो यहाँ पर मैं फैब्रिक दूसरा लगाऊंगी कॉलर के लिए क्योंकि हमारा कुर्ती से फैब्रिक नहीं बचा है। तो इस तरह से मैंने चारों तरफ से हाफ इंच फैब्रिक छोड़ते हुए कॉलर को इस, इस पर चिपका लिया है फैब्रिक पर और इसी तरह से मैंने दूसरा फैब्रिक भी कट कर लिया है कॉलर की शेप में। अब सबसे पहले हम अपना कॉलर वाला फैब्रिक लेंगे जिस पर हमने कॉलर पेस्ट की है और जो इस साइड से हमारा फैब्रिक निकल रहा है उसको हम इस पर चढ़ाते हुए वन फुट का मार्जिन करते हुए सिल देंगे।
इसके बाद हम कॉलर वाले फैब्रिक को इस पट्टी पर रखेंगे और ऊपर से मिलाते हुए यहाँ से सिलना स्टार्ट करेंगे और नीचे से हमने हाफ इंच फैब्रिक को निकाल दिया है। अब जो हमारी कॉलर की शेप है ऊपर से उसको हमने फॉलो करते हुए सिलना है। उसके बराबर इसी तरह से हमने कॉलर की गोलाई दे देनी है और यहाँ से इसको निकाल लेना है। इसके बाद हम जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हम यहाँ से कट कर लेंगे दोबारा से। इसके बाद छोटे छोटे नॉचेस लगाने हैं ऊपर की तरफ, जहाँ हमने कॉलर की स्टिच दी है अभी। अभी देखिए नीचे थोड़ा सा फैब्रिक एक्स्ट्रा है तो यहाँ से भी हमने कट कर लेना है और इसको बराबर रखना है फैब्रिक को। जितना हमने सीमिंग अलाउंस लेना है उतना ही। इसके बाद इसको हमने राइट साइड में टर्न करके अच्छे से आयरन कर लेना है ताकि हमारी कॉलर सेट हो जाए। तो यहाँ पर हम इसको आयरन इस तरह से कर लेंगे। तो गाइज़ ये इस तरह से हमने कॉलर आयरन कर ली है और हमने जो हमारा kurta है उसको रॉन्ग साइड ऊपर रखा है। अभी यहाँ से हमने जो एक साइड का प्लेकेट है यहाँ से मिलाते हुए रखना है कॉलर को और सिलना स्टार्ट करना है। तो बस यहाँ पर हमने ध्यान रखना है, ना तो हमने कॉलर को खींचना है और ना ही हमने अपने नेक को खींचना है। दोनों को हल्के हाथों से पकड़कर जो हमारा मेजरमेंट है उसी पर हमने सिलना है। जो भी फैब्रिक हमारा खींचेगा वो बड़ा हो जाएगा। तो इस तरह से हमने बराबर पकड़ते हुए पूरी कॉलर को लगा देना है। तो यहाँ पर हमारा वन फुट का मार्जिन है, यानी एक पैर की स्टिच देनी है और इस तरह से लाकर यहाँ पर हमारी कॉलर कंप्लीट हो गई है। देखिए तो फ्रेंड्स ये कॉलर मैंने रॉन्ग साइड में लगाई थी, अब इसको हम राइट साइड में टर्न करेंगे। तो देखिए बाहर की तरफ ये राइट साइड में आ गई है। अब इसको हमने यहाँ से सिल देना है। तो इस तरफ जितना भी हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक धागे वगैरह है सबको अच्छे से अंदर कर देना है और प्रॉपर हमें कॉलर सेट करके किनारे से स्टिच को स्टार्ट करना है इस तरह से। अभी कंधे के साइड में जो हमारी ये जॉइंट है यहाँ पर हमने कट लगा देना है ताकि हमारे जो नेक की गोलाई है वो प्रॉपर आ जाए, kurta कहीं से खींचे नहीं। अब इस तरह से हमने पूरी कॉलर को इससे जॉइंट कर देना है और दूसरा कट भी हमने इसी तरह से लगा देना है। इसको एंड करने के बाद हमें यहाँ से मशीन को निकालना नहीं है। इसके बाद हम अपनी स्टिच को कॉलर की गोलाई पर इस तरह से ऊपर की तरफ लाएंगे और यहाँ से किनारे पर एक स्टिच देंगे। इससे जो हमारी कॉलर है पेस्टिंग वाली वो फैब्रिक से सेट हो जाएगी। अब इसके बाद हम नीचे की तरफ लाएंगे और हम यहाँ से अपनी स्टिच को कंप्लीट करेंगे।
तो फ्रेंड्स ये देखिए प्लैकेट और कॉलर हमारी लग चुकी है बहुत ही फिनिशिंग के साथ इस तरह से। इसके बाद हम अपने कुर्ते में दोनों साइड से फिटिंग लगाएंगे और फिर हमने इस एक साइड में कुर्ते के पॉकेट भी लगानी है। तो पॉकेट लगाने का वीडियो मैं सेपरेट डालूंगी, तो आप मेरे चैनल पे ज़रूर देखें। तो मैंने यहाँ पर पॉकेट लगा ली है, वीडियो लेंथी हो जाती इसलिए मैंने पॉकेट की सेपरेट वीडियो बनाई है, आप मेरे चैनल पे ज़रूर देखें। और बहुत ही अच्छी हमारी पॉकेट लग गई है साइड से। इसके बाद हम इसमें स्लीव जो जॉइंट करेंगे और नीचे से अपने जो हमारे स्लिट्स और दामन है उनको हल्का हल्का फोल्ड करके इसकी कॉलर में काज बटन बनाएंगे और आपको दिखाएंगे इसका फाइनल लुक। तो फ्रेंड्स ये रहा हमारे कुर्ते का फाइनल लुक। बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारा ये कुर्ता तैयार हो गया है। हालांकि हमारे पास फैब्रिक थोड़ा कम था क्योंकि हमने कॉलर में और पॉकेट में अलग से फैब्रिक यूज़ किया है और प्लैकेट में भी हमने ज़्यादा फैब्रिक यूज़ नहीं किया है क्योंकि हमारे पास ज़्यादा फैब्रिक नहीं था। तो हमने यहाँ पर सिर्फ फैब्रिक का ही प्लैकेट बना लिया है। अगर हमारे पास ज़्यादा फैब्रिक होता तो हम यहाँ पर पेस्टिंग पर अपना प्लैकेट बनाते। वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और इस वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर करें। चैनल पे आप मेरे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर दबाएं क्योंकि मेरा चैनल अभी नया है तो आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। इस चैनल को सपोर्ट करने के लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching this video.